दोस्तों, 99 रनों पर आउट होना किसी भी बल्लेबाज के लिए किसी बुरे सपने जैसा होता है। यही कारण है कि जब भी बल्लेबाज इस जादुई आंकड़े पर पहुंचते हैं तो बड़े स्ट्रोक लगाना ही भूल जाते हैं और आराम से एक रन लेकर अपना सैकड़ा पूरा करते हैं। वनडे क्रिकेट में अब तक कुल 30 बार बल्लेबाज 99 रनों पर आउट हो चुके। क्रिकेट इतिहास ऐसे कई अभागे क्रिकेटरों के किस्सों से भरा पड़ा है जो एक से ज्यादा बार 99 रनों के स्कोर पर आउट हुए। किस तरह से 99 रन पर आउट होने से उनके करियर पर प्रभाव पड़ा, इस वीडियो में हम उन सभी पहलुओं की विवेचना करेंगे जिसका 99 रनों पर आउट होने से प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से लेना देना है। तो आइए जानते हैं। नोट, 99 रनों पर एक बार कुल 24 क्रिकेटर आउट हुए, इसलिए एक बार आउट होने वाले क्रिकेटरों की लिस्ट में हमने कुछ चुनिंदा भारतीय क्रिकेटरों को ही चुना है। तो चलिए जानते हैं। राहुल द्रविड़, भारतीय टीम की ओर से वनडे में 99 रनों पर आउट होने वाले राहुल द्रविड़ दूसरे बल्लेबाज हैं। ये बात साल 2004 की है। भारत और पाकिस्तान वनडे सीरीज खेलने के लिए गई थी और वनडे श्रृंखला का पहला मैच खेला जा रहा था। चौथे क्रम पर बल्लेबाजी करने आए राहुल द्रविड़ ने बढ़िया बल्लेबाजी की और अब तक 103 गेंदों में 99 रन बनाकर खेल रहे थे। पारी के 48वें ओवर की अंतिम गेंद शोएब अख्तर लेकर आए। अख्तर की गेंद को राहुल द्रविड़ बिल्कुल भी समझ नहीं पाए और 99 रनों पर बोल्ड हो गए। द्रविड़ के आउट हो जाने की वजह से टीम इंडिया तीन सौ उनचास रन ही बना सकी और अंततः गिरते पड़ते 5 रनों से मैच जीती। राहुल द्रविड़ अपने करियर में कुल एक बार 99 के स्कोर पर आउट हुए हैं। विराट कोहली, ये बात 2013-14 की है। भारत और वेस्टइंडीज के बीच वनडे सीरीज का दूसरा मैच खेला जा रहा था। पहले बल्लेबाजी करते हुए भारतीय टीम की ओर से विराट कोहली एक समय 99 गेंदों में 99 रन बनाकर खेल रहे थे। पारी का 40वां ओवर चल रहा था। रवि रामपाल ओवर की अंतिम गेंद लेकर आए। कोहली ने गेंद को घुमाने की कोशिश की, लेकिन गेंद अच्छी तरह से बल्ले पर नहीं आई और उन्होंने जेसन होल्डर को कैच दे दिया और इस तरह कोहली 99 रनों पर आउट हो गए। कोहली के 99 रनों पर आउट होने की वजह से दूसरी पारी में बल्लेबाजी करने उतरी वेस्टइंडीज ने यह मैच 3 गेंदें पहले ही 2 विकेट से जीत लिया था। रोहित शर्मा, ये बात साल 2016 की है। 23 जनवरी को भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच पांचवा वनडे खेला जा रहा था। ऑस्ट्रेलिया ने डेविड वार्नर के शानदार 122 रनों की मदद से स्कोर बोर्ड में 330 रन टांग दिए थे। जवाब में बल्लेबाजी करने उतरी भारतीय टीम को शिखर धवन और रोहित शर्मा ने शानदार शुरुआत दी। एक समय रोहित 99 रनों पर खेल रहे थे। पारी का 35वां ओवर चल रहा था। इसी बीच ओवर की पांचवी गेंद जॉन होस्टिंग लेकर आए। रोहित शर्मा इस गेंद पर बुरी तरह से बीट हुए और विकेटकीपर मैथ्यू वेड को अपना विकेट दे बैठे। हालांकि रोहित के आउट होने की मनीष पांडे ने ज्यादा कमी महसूस नहीं होने दी और बड़े चेज में भारत को 6 विकेट से जितवा दिया।
सनत जयसूर्या। सनत जयसूर्या दो बार 99 के स्कोर पर वनडे में आउट हो चुके हैं। सबसे पहले जयसूर्या साल 2001 में कोका कोला कप के फाइनल में भारत के खिलाफ 99 रनों पर आउट हुए थे। इस मैच में जयसूर्या 99 के स्कोर पर पारी के 35वें ओवर की अंतिम गेंद पर आउट हुए थे। उनका विकेट वीरेंद्र सहवाग ने और कैच सौरव गांगुली ने लिया था। बहरहाल इस आउट का श्रीलंका को ज्यादा फर्क नहीं पड़ा और वे मैच 121 रनों से जीत गए थे। दूसरी बार सनत जयसूर्या साल 2003 में इंग्लैंड के खिलाफ साल 2002-3 में 99 रनों पर आउट हुए थे। इस मैच में 280 रनों के लक्ष्य का पीछा करने उतरी श्रीलंका ने एक समय 27.4 ओवर में 4 विकेट पर एक सौ सत्तावन रन बना लिए थे और जयसूर्या 83 गेंदों में 99 रन बनाकर खेल रहे थे। इसी बीच एक रन लेने के प्रयास में वे रन आउट हो गए। अंततः श्रीलंका ये मैच 19 रनों से हार गई थी। सचिन तेंदुलकर। वनडे में सचिन तेंदुलकर के नाम सबसे ज्यादा बार 99 रनों पर आउट होने का रिकॉर्ड दर्ज है। सचिन पहली बार 99 रनों पर साल 2007 में दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ बेलफास्ट में खेले गए फ्यूचर कप के पहले वनडे में हुए थे। इस मैच में पहले बल्लेबाजी करते हुए भारत ने 45.2 ओवर में 211 रन बना लिए थे। 99 रनों पर खेल रहे सचिन तेंदुलकर ने एक कट शॉट लगाने की कोशिश की, लेकिन वह शॉट को संभाल नहीं पाए और विकेटकीपर मार्क बाउचर को कैच दे बैठे। दूसरा वाकया भी 2007 का ही है। ब्रिस्टल में इंग्लैंड और भारत के बीच दूसरा वनडे खेला जा रहा था। भारत का स्कोर 32वें ओवर में 180 रन था। इसी बीच सचिन तेंदुलकर एंड्रू फ्लिंटॉफ की गेंद पर बुरी तरह से बीट हुए और विकेटकीपर मैट प्रायर को कैच दे बैठे। सचिन इस मैच में 112 गेंदों में 99 रनों पर आउट हो गए थे। तीसरा वाकया भी 2007 का ही है। भारत और पाकिस्तान के बीच मोहाली में वनडे सीरीज का दूसरा वनडे खेला जा रहा था। इसी बीच सचिन तेंदुलकर ने उमर गुल की गेंद पर कामरान अकमल को कैच थमा दिया और इस तरह तीसरी बार सचिन 99 रनों पर आउट हो गए।